भगवान कहते हैं जहां हो, जिस क्षण हो, उसी को जी लो। क्यों भविष्य की चिंता करते हो? क्यों भविष्य के सपने में अपना समय बर्बाद करते हो? इतनी चिंताएं, इतनी आकांक्षाएं पालते चले जाइए, भागते चले जाइए, ये जीवन भी कम हो जाएगा। इसलिए अनंत अनंत जन्मों की यात्रा चलती है, एक जन्म की नहीं, अनंत अनंत जन्मों की। क्यों? क्योंकि हमारी इच्छाएं इतनी हैं, वो इच्छा इस जन्म में समाप्त नहीं हो सकती, इसीलिए दूसरा जन्म चाहिए और दूसरा जन्म भी कम पड़ता है, फिर फिर आगे का जन्म, ऐसे ही जन्म पे जन्म होते चले जाते हैं और व्यक्ति सुख और दुख के बंधनों में और ज़्यादा गहरा पड़ता चला जाता है। ये जो कारागृह है, ये जेल है, ये और सुदृढ़ होती जाती है। हम खुद ही ईंटें लगाते जाते हैं, इसको और सॉलिड बनाते जाते हैं। जंजीरें और ज़्यादा मजबूत होती हैं वासनाओं इच्छाओं की, क्योंकि हाथों में जो जंजीर है वो इच्छाओं की है, जो बांधती है इस पृथ्वी से हमें, और यह और मजबूत होती है। जितनी इच्छा की पकड़ होगी, जितनी पकड़ हम मजबूत करेंगे इच्छाओं की, उतनी ज़्यादा ये जंजीरें हमें बांधेंगी पृथ्वी से, यानी बार बार जन्म होते हैं। भगवान कहते हैं इस आदत को ज़रा ड्रॉप करो। कितना बांधोगे अपने आप को? इतना तो बांध चुके हो, और कितना बांधोगे इच्छाओं से? जीवन आकांक्षाओं इच्छाओं में बंधता चला जाता है और फिर तड़पता है अंदर। हमने ही वे धागे, वे जंजीरें बना दी आसपास, और फिर हम कहते हैं हमारे साथ ही ऐसा क्यों, भगवान हमारे साथ ही दुख क्यों, क्यों तकलीफ, क्यों पीड़ा देता है? क्या तूने दुख देने के लिए जन्म दिया? भूल जाते हैं। गलतियां किसकी? गलतियां हमारी। और दोष किसको देते हैं? परमात्मा को। परमात्मा दुख देने के लिए नहीं बैठा, न परेशानियां देने के लिए बैठा। परमात्मा तो साक्षी भाव से आपको देख रहा है, आपको स्वतंत्रता दी है कि बांधो या स्वतंत्र हो, तुम्हारे हाथ में है। सब कुछ परमात्मा ने हमें दे दिया। अब फंसते हम हैं। तो भगवान श्री कृष्ण मानव जाति के कल्याण के लिए यह वचन कहते हैं कि तुम फंसो नहीं, फल की आकांक्षाओं को छोड़ो, क्योंकि ये आकांक्षाएं बांधती हैं तुम्हें। तो जैसे नाव कोई व्यक्ति लेकर चला सागर में, दूर तट का ख्याल नहीं, चलता जाता है और जो जर्नी है, जो उसकी यात्रा है, उसको एंजॉय करता है, उसमें मज़े लेता है, एक एक क्षण का मज़ा, एक एक क्षण आनंद से भरा हुआ। तो ऐसा व्यक्ति जो फल के बारे में नहीं सोचता, रिजल्ट के बारे में नहीं सोचता, ऐसा जो प्राणी है, ऐसा जो साधक है, ऐसा जो मनुष्य है, उसको तुरंत ही आनंद रूपी फल प्राप्त होता है।